यमुनानगर जो डिस्ट्रिक्ट है, इसमें लगभग बत्तीस पॉइंट हैं जो गवर्नमेंट ने अलॉट किए हैं। और बत्तीस पॉइंटों पे काफ़ी पॉइंट जो हैं बंद हैं और काफ़ी पॉइंट इनमें से आधे पॉइंट चल रहे हैं और आधे पॉइंट बंद हैं। देखने वाली बात यह है कि बत्तीस पॉइंटों में से सिर्फ दो ही पॉइंटों पे वो कमेटी क्यों गई? क्योंकि जहां वो गए रास्ते में बहुत पॉइंट पड़ते, सभी पॉइंटों को छोड़ते हुए वो स्पेशल दो पॉइंटों में पहुंचे। एक कोई दोनों पॉइंट आपस में कोई 25 किलोमीटर की दूरी पे थे। मान लीजिए कि एक पॉइंट यहाँ पे था और एक पॉइंट 25 किलोमीटर की दूरी पे था और उसके बीच में काफ़ी पॉइंट पड़ते थे, वो किसी ने चेक नहीं किए और सिर्फ वही चेक किए। वो चेक क्यों नहीं किए? क्योंकि वो पॉइंट जो उन तीन मेंबरों में से, तीन विधायकों में से एक विधायक ऐसा था जिसके वो पॉइंट थे, वो अपने पॉइंटों पे ना ले जाके वो जो पॉइंट उसे कंपटीशन दे रहे थे उन पॉइंटों को बंद करवाने के लिए वो उन पॉइंटों पे लेके गया, ताकि वो जो उसको कंपटीशन दे रहे हैं वो पॉइंट बंद हो जाएं और इसकी मोनोपोली चलती रहे। तो ये कारण था एक बहुत बड़ा, क्योंकि हमारे ज़िले में दो ही बड़े रोजगार हैं, एक प्लाई बोर्ड और एक ये माइनिंग। माइनिंग के काम से लाखों लोग जुड़े हैं। इसमें ट्रैक्टर ट्रॉली वाला है, उसकी ऊपर लेबर वाला है, उसका मालिक है, क्रशर वाला है, स्क्रीनिंग प्लांट वाला है, इलेक्ट्रिशियन है, डेंटर है, पेंटर है, ड्राइवर है। देखिए इस तरह जो उनकी परिवार हैं, लाखों लोग इस रोजगार से जुड़े हैं। जैसे ही BJP की सरकार आई तो BJP ने समझा कि इतने लोगों को नौकरी तो नहीं दे सकते, परंतु रोजगार दे सकते हैं। तो उन्होंने इस काम को खुलवाने के लिए बहुत जोर लगाया और काम ये निरंतर चलता रहा। परंतु अब इस जो ये एमएलए है surendrapawar, जो sonipat से एमएलए हैं, पहले वो हमारा पार्टनर ही था, अब हम अलग हो गए, अब मैं फिलहाल नहीं कर रहा माइनिंग का काम। तो ये व्यक्ति ये सोचता है कि बाकी सबका काम बंद हो जाए और, अ, मेरा ही काम चले। ये, ये बोलता है कि आने वाली सरकार हमारी है, कि मैं डिप्टी सीएम बनूंगा।